What's up everyone, welcome back to the channel. तो हम लोग आ चुके हैं डे टू की आखिरी वीडियो पे, जो कि है हमारी इकोनॉमिक्स की वीडियो। कल हम लोगों ने प्राइस डिटर्मिनेशन कंप्लीट किया था और आज हम एक और चैप्टर खत्म करेंगे जिसका नाम है Main Market forms. तो बहुत ही शानदार ये चैप्टर है, बहुत ध्यान से आपको मेरे साथ साथ समझना है और मुश्किल से 20 टू 25 मिनट्स में आपका ये चैप्टर भी कंप्लीट हो जाएगा। तो जाओ अटेंडेंस लगा दो कमेंट सेक्शन में, कॉपी पेन लेके आ जाओ और बहुत ही शानदार तरीके से हम इसको भी कंप्लीट करेंगे। चलिए जल्दी से लेट्स बिगिन। अब sir what is this Main Market forms? तो देखो Main Market forms में ना हम बाजार के बारे में पढ़ने वाले हैं कि भैया हमारे आसपास जो बाजार है वो कौन सा बाजार है, क्या क्या उसके फीचर्स होते हैं, मार्केट कैसे चलता है, किस तरीके से है, वो सब हम इस चैप्टर में पढ़ेंगे। तो चैप्टर का नाम क्या आता है बेटा? Main Market forms, जिसमें सबसे पहला टॉपिक आता है कि मार्केट क्या है। तो ध्यान रखना बच्चों, मार्केट कोई एक सिंगल पॉइंट नहीं है, मार्केट एक बहुत बड़ा एरिया है। तो हम क्या बोलते हैं, market refers to the whole region. एक बहुत बड़ा रीजन है जहां पे दो लोग आपको मिलेंगे। कौन दो लोग होंगे? एक जो सामान खरीदने आया है दैट इज बायर, और एक वो जो सामान बेचने आया है दैट इज सेलर। तो मार्केट एक पूरा बड़ा रीजन है जहां पे बायर्स और सेलर्स होंगे किसी भी कमोडिटी के, वो एक दूसरे के कॉन्टैक्ट में आएंगे और वहां पे सेल और परचेज करेंगे। ठीक है, तो मार्केट क्या होता है सर? मार्केट एक पूरा रीजन है जहां पे बहुत सारे बायर्स होंगे, बहुत सारे सेलर्स होंगे, एक दूसरे के कॉन्टैक्ट में आएंगे और सेल परचेज करेंगे गुड्स एंड सर्विसेज का। सर मार्केट में क्या-क्या मेन फीचर्स हैं? तो मार्केट के बच्चों जो मेन फीचर्स है ना वो ये है कि सबसे पहले तो एक एरिया होगा, कोई पॉइंट नहीं है, एक पूरा बड़ा एरिया है। दूसरा मार्केट में कंपटीशन होगा, बायर्स में भी हो सकता है, सेलर्स में भी हो सकता है, दोनों में भी हो सकता है। तीसरा बहुत सारे बायर्स होंगे, बहुत सारे सेलर्स होंगे। चौथा कॉमोडिटी होगी, यानी कोई ना कोई प्रोडक्ट, कोई ना कोई गुड, कोई ना कोई सर्विस जरूर होगा। इसके बाद आता है बच्चों मार्केट स्ट्रक्चर। किसको बोलते हैं? मार्केट स्ट्रक्चर बोलते हैं कि कितने नंबर यानी कितनी तरीके की फर्म्स और कितने टाइप की फर्म्स हैं। कितने टाइप की मतलब कोई ऐसी होती है जो एक ही प्रोडक्ट बेचती है, कोई मल्टी प्रोडक्ट बेचती है। तो कितनी फर्म्स हैं और कितनी टाइप की फर्म्स हैं ये देखने के लिए जो हम चेक करते हैं उसको हम लोग बोलते हैं मार्केट स्ट्रक्चर। ठीक है जी, इसके बाद क्या आ रहा है सर? इसके बाद आता है मेन फैक्टर्स कौन से होते हैं जो ये डिफाइन करते हैं कि मार्केट स्ट्रक्चर कैसा है। तो ये सारे बच्चों मेन फैक्टर्स होते हैं जो ये डिफाइन करते हैं कि मार्केट स्ट्रक्चर कैसा है। एक एक करके ये सारे ही डिस्कस कर देते हैं। सबसे पहला है कि भाई कितने बायर्स होंगे और कितने सेलर्स होंगे एक मार्केट में। दूसरा, कैसा कॉमोडिटी वो लोग बेचते हैं, क्या वो सेम कॉमोडिटी है, क्या वो अलग-अलग कॉमोडिटी है, क्या इसके कोई सब्स्टिट्यूट है या नहीं है। तीसरा, फ्रीडम है या नहीं है, मतलब क्या कोई भी दुकान खोल सकता है या कोई नहीं खोल सकता, ये बहुत इंपॉर्टेंट है चेक करना। चौथा, मार्केट कंडीशंस कैसी रहने वाली है, कंपटीशन होगा या नहीं होगा, प्राइस आप टेकर हो या प्राइस आप मेकर हो, ये टेकर मेकर क्या है ये भी हम सीखने वाले हैं। Mobility of goods and factors of production, factors of production कितने ज्यादा मोबाइल हैं, मोबाइल का मतलब मूव करेंगे या नहीं करेंगे, कितना इजीली मूव करेंगे। तो एक मार्केट को डिफाइन करने के लिए ना इन सब चीजों को पढ़ना बहुत इंपॉर्टेंट होता है, राइट। तो अब देखो मार्केट होती कितने तरीके की है बच्चों। मार्केट हमारे पास होती है दो तरीके की, एक होता है परफेक्ट कंपटीशन, एक होता है इम्परफेक्ट कंपटीशन। इम्परफेक्ट कंपटीशन में monopoly, monopolistic competition, oligopoly, duopoly भी आता है, सही है। अब हमारे सिलेबस में as per the CBSE syllabus जो हमें पढ़ना है मेन वो है सिर्फ और सिर्फ परफेक्ट कंपटीशन, बट मैं आपको और मार्केट्स के बारे में भी चीजें थोड़ी-थोड़ी बता दूंगा, ठीक है। तो देखो परफेक्ट कंपटीशन एक कौन सा मार्केट होता है, पहले मैं आपको वही पढ़ा देता हूं, फिर मैं आपको इनके बारे में भी थोड़ा सा बता दूंगा। तो देखो परफेक्ट कंपटीशन क्या है, it refers to a market situation where there are large number of buyers and sellers dealing in a homogeneous product at a price fixed by the market. इसका मतलब बच्चों ये एक ऐसा मार्केट है जहां पे सबसे पहले बहुत सारे तो बायर्स हैं, लॉट ऑफ बायर्स, बहुत सारे सेलर्स हैं, तो बहुत सारे बायर्स हैं, बहुत सारे सेलर्स हैं, और वो डील कर रहे हैं एक होमोजीनियस प्रोडक्ट में। सर होमोजीनियस प्रोडक्ट का क्या मतलब होता है? होमोजीनियस का मतलब होता है बेटा आइडेंटिकल, बिल्कुल सेम प्रोडक्ट, बिल्कुल सेम प्रोडक्ट, यानी जितने भी दुकानें हैं उनके पास बिल्कुल सिमिलर एक ही जैसा प्रोडक्ट है, सेम शेप, साइज, कलर, कोई डिफरेंस ही नहीं है, बिल्कुल सेम है, कोई फर्क नहीं है। तो ऐसा मार्केट एग्जैक्टली कहीं नहीं होता भाई, हर दुकान पे कुछ ना कुछ तो फर्क होता ही है। ये बोल रहा है नहीं, होना ही नहीं चाहिए, होमोजीनियस होना चाहिए। तो इसका क्लोजेस्ट एग्जाम्पल मैं अगर बोलूं तो एग्रीकल्चरल गुड्स हो सकते हैं, है ना, कि आप मंडी में जाओगे तो देखोगे सबके पास एक जैसा अनाज है, सब एक जैसी दुकानें हैं, लगभग क्लोजेस्ट एग्जाम्पल, बट उसमें भी बहुत सारी वैरायटीज होती हैं, ठीक है। आगे क्या लिखा हुआ है, प्राइस कौन फिक्स करता है? मार्केट फिक्स करती है। सर मार्केट में कैसे फिक्स होता है प्राइस? मैंने आपको कल सिखाया था ना डिमांड और सप्लाई से, वैसे ही प्राइस डिसाइड होगा। In reality perfect competition has never existed. देखो बोल रहा है ना, परफेक्ट कंपटीशन रियल में तो कभी एग्जिस्ट ही नहीं करता। क्लोजेस्ट एग्जाम्पल देखना हो तो आप एग्रीकल्चरल गुड्स की मार्केट बोल सकते हो। तो ये होता है बच्चों हमारे पास परफेक्ट कंपटीशन, ठीक है। अब अगर मैं इम्परफेक्ट कंपटीशन की बात करूं तो इम्परफेक्ट में बच्चों तीन तरीके की मार्केट्स होती हैं। एक होती है मोनोपोली। मोनोपोली का मतलब जहां पे एक सिंगल सेलर हो। सिंगल सेलर का मतलब कि एक ही सेलर है, वही सामान बेच रहा है और उसके अलावा कोई और बेचता ही नहीं है।
है ना। तो सपोज आप मान लो कि पेप्सी और कोका कोला एक ही हो जाए, वैसे तो दो हैं, लेकिन सपोज कर लो वो मिलजुल के एक ही हो जाए, सही है, तो मुझे बताओ उनकी मोनोपोली हो जाएगी या नहीं हो जाएगी? कोई कंपटीशन ही नहीं होगा। मेन सबसे बड़े यही हैं, ये दोनों आपस में लड़ रहे हैं। अगर मिल जाए तो मोनोपोली हो जाएगी या नहीं हो जाएगी? तो मोनोपोली कौन सा होता है? जहां पे एक सिंगल सेलर होता है और वो ही सब मार्केट को कंट्रोल कर रहा होता है, सारे सारे के सारे बायर्स उसी के पास आते हैं। मोनोपोलिस्टिक कंपटीशन कौन सी होती है? ये होती है जो एक्चुअल मार्केट है, जो आप बाहर देखते हो, बहुत सारे बायर्स हैं, बहुत सारे सेलर्स हैं, लेकिन जो प्रोडक्ट है वो प्रोडक्ट कैसा है, मिलता जुलता और फिर भी अलग अलग, यानी सिमिलर बट स्टिल डिफरेंट, है ना। जैसे अगर आप टूथपेस्ट लेने के लिए जाओगे तो मल्टीपल तरीके के टूथपेस्ट मिलेंगे, टूथब्रश लेने जाओगे, सोप लेने जाओगे, शुगर लेने जाओगे, मिल्क लेने जाओगे, तो हर चीज में वैरायटी, वो मोनोपोलिस्टिक कंपटीशन होता है बेटा। ओलिगोपोली क्या होता है? जहां पे फ्यू सेलर्स होते हैं, दो चार पांच सेलर्स होंगे। पेंट इंडस्ट्री में ले लो, सीमेंट इंडस्ट्री में ले लो, ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री में ले लो, जहां पे ना तो एक है और ना बहुत सारे हैं, कुछ गिने चुने लिमिटेड सेलर्स होंगे। कम्युनिकेशन इंडस्ट्री में ले लो, जियो, एयरटेल, दो तीन, इससे ज्यादा तो नहीं है। तो ये सब ओलिगोपोली के एग्जाम्पल्स में आ जाते हैं, ठीक है। तो इम्परफेक्ट जो एक्चुअल मार्केट्स हैं, परफेक्ट जो इमेजिनरी मार्केट्स हैं। अब इम्परफेक्ट में तीन हो गए, समझ गए, ठीक है। परफेक्ट कंपटीशन का हमने मीनिंग पढ़ लिया। अब मीनिंग के बाद हम पढ़ेंगे फीचर्स ऑफ परफेक्ट कंपटीशन। तो फीचर्स के साथ साथ बच्चों मैं आप लोगों को इंप्लीकेशन भी सिखा दूंगा, क्योंकि एग्जाम में जनरली इंप्लीकेशंस पूछे जाते हैं। ओके, इंप्लीकेशंस का मतलब इस फीचर का क्या प्रभाव आएगा। तो देखो सबसे पहला फीचर है very large number of buyers and very large number of sellers. Perfect competition में बेटा जो बायर्स एंड सेलर्स है ना वो थोक में है, मतलब बहुत सारे बायर्स हैं, बहुत सारे सेलर्स हैं। अब जब बहुत सारे बायर्स और बहुत सारे सेलर्स होते हैं ना, तो इससे क्या इंपैक्ट आता है? इससे ये आता है बच्चों कि एक सिंगल सेलर ना तो प्राइस बढ़ा के ले सकता, ना ही प्राइस घटा के ले सकता। इसका मतलब है इतने सारे सेलर्स हैं, कंपटीशन बहुत ज्यादा होगा, तो एक सेलर अगर सामान महंगा करके बेचना चाहे तो नहीं बेच सकता। क्यों नहीं बेच सकता? कोई खरीदेगा ही नहीं उससे। और अगर एक सेलर बिल्कुल अकेला सस्ता करके बेचना चाहे तब भी लोगों को डाउट होगा कि यार सब लोग इतना महंगा बेच रहे हैं, सस्ता कैसे बेच रहा है, कुछ ना कुछ तो डुप्लीकेसी है। तो एक इंडिविजुअल सेलर का शेयर इतना इनसिग्निफिकेंट होता है कि वो प्राइस को इंपैक्ट ही नहीं कर सकता। तो इसका रिजल्ट क्या आता है कि प्राइस इसके अंदर कांस्टेंट चलता रहता है। तो देखो क्या लिखा हुआ है, The number of sellers is so large that each seller supplies a very small portion of the total supply. Any increase or decrease in supply has negligible effect on the total supply. Therefore, a single seller is not in a position to influence the price. एक सिंगल सेलर प्राइस को इन्फ्लुएंस ही नहीं कर सकता। The number of buyers is also so large that demand is very small.
बायर भी इतने सारे हैं कि एक सिंगल का डिमांड कोई फर्क नहीं पड़ेगा, देयरफॉर कोई सिंगल बायर भी प्राइस को इन्फ्लुएंस नहीं कर सकता। तो प्राइस कैसा चलता रहता है? कांस्टेंट चलता रहता है, प्राइस जल्दी से चेंज नहीं होगा। ओके, इसके बाद आता है homogeneous product. Sir homogeneous product का क्या मतलब होता है? होमोजीनियस प्रोडक्ट का मतलब होता है सेम प्रोडक्ट बेचते हैं सारे, जितनी भी दुकानें हैं, अगर मार्केट में 50 दुकानें हैं तो 50 की 50 सेम प्रोडक्ट बेच रही हैं, सेम शेप, कलर, साइज, हर चीज आइडेंटिकल। तो लिखा हुआ है the product offered for sale are homogeneous, that is identical in all the respect, size, shape, quality, colour etcetera. ठीक है, अब इसके क्या इंप्लीकेशन होंगे? देखो बच्चों, फिर से वही वाली बात है कि अगर सेम शेप, साइज, कलर सब कुछ एग्जैक्टली सेम है तो कोई भी फर्म प्राइस को तो चेंज नहीं कर पाएगी, ऊपर नीचे कर ही नहीं पाएगी। तो प्राइस कैसा चलेगा? कांस्टेंट यूनिफॉर्म प्राइस प्रिवेल करेगा। इसका इंप्लीकेशन भी यही है। As a result of homogeneous product, buyer cannot distinguish between the product of one firm as that of another firm. Buyers are willing to pay only the same price for the product. It, it implies no individual firm is in a position to charge a higher price. इसका मतलब मार्केट में यूनिफॉर्म प्राइस ही चलने वाला है। तो बच्चों very large number of buyers and sellers होंगे, प्राइस यूनिफॉर्म रहेगा, होमोजीनियस प्रोडक्ट होंगे, प्राइस यूनिफॉर्म रहेगा। तीसरा फीचर क्या आता है sir? Freedom of entry and exit. Sir what is freedom of entry and exit? और ये काफी इंपॉर्टेंट भी है, सावधान इंडिया सवाल। Freedom of entry and exit का मतलब होता है बच्चों कि कोई भी सेलर कभी भी मार्केट में एंटर कर सकता है और कभी भी मार्केट को छोड़ के जा सकता है। इसका मतलब है आप ये मान लो कि ये मार्केट है और इस मार्केट के अंदर ये बहुत सारे सेलर्स हैं, है ना भाई, एक मार्केट में बहुत सारे सेलर्स होते हैं, राइट। तो हम लोग ये बोल सकते हैं कि आपको अगर मार्केट में दुकान खोलनी है, कभी भी आके आप बिजनेस करना चाहते हो तो देयर इज फ्रीडम। आप एब्सोल्यूट फ्रीडम के साथ आओ, दुकान खोलो, बिजनेस चलाओ, ना चले तो आप एग्जिट भी कर सकते हो फ्रीली। तो लिखा हुआ है every seller has the freedom to enter और exit the industry, there are no artificial और नेचुरल बैरियर्स, किसी तरीके का कोई बैरियर्स नहीं है। अब इससे होता क्या है, देखो बच्चों, अगर यहां पे एबनॉर्मल प्रॉफिट चल रहा होगा, सपोज अगर यहां पे एबनॉर्मल प्रॉफिट हो रहा होगा, एबनॉर्मल प्रॉफिट आप समझ गए, नॉर्मल से ज्यादा अगर आप कमा रहे होंगे तो बहुत सारे लोगों को दिखेगा यार ये मार्केट बढ़िया है, ये इंडस्ट्री बढ़िया है, इसमें तो बहुत प्रॉफिट होता है, तो बाहर से बहुत सारे लोग एंटर कर जाएंगे क्योंकि एंट्री फ्री है। तो एबनॉर्मल प्रॉफिट्स के चक्कर में बहुत सारे लोग एंटर कर जाएंगे, एंटर कर जाएंगे तो कंपटीशन बढ़ेगा, कंपटीशन बढ़ने लगेगा तो हर इंसान सामान बेचना चाहेगा अपना, बेचने वाले ज्यादा हो जाएंगे, खरीदने वाले कम हो जाएंगे, तो इससे क्या होगा, प्राइस ओवरऑल कम होता चला जाएगा। ओवरऑल प्राइस कम होगा तो एबनॉर्मल प्रॉफिट खत्म और ये नॉर्मल प्रॉफिट पे आ जाएंगे।
सिमिलरली बच्चों अगर यहाँ पे एबनॉर्मल लॉस हो रहा होगा, अगर यहाँ पे एबनॉर्मल लॉस हो रहा होगा, यानी कि मार्केट में इन सेलर्स को थोड़ा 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 एबनॉर्मल लॉस हो रहा है, तो फिर क्या होगा, एग्जिट भी फ्री है, तो यहाँ से ये एग्जिट करेंगे। जब एग्जिट कर जाएँगे बच्चों तो नंबर ऑफ फर्म्स कम हो जाएँगी, नंबर ऑफ फर्म्स कम होंगी तो डिमांड ज्यादा होगा, सप्लाई कम होगा, है ना। और जब भी डिमांड ज्यादा होता है तो फिर प्राइस बढ़ने लगता है, प्राइस बढ़ने लगेगा तो ये एबनॉर्मल लॉस खत्म और हम घूम के नॉर्मल प्रॉफिट पे आ जाएँगे। तो फ्रीडम ऑफ एंट्री और एग्जिट का क्या इंप्लीकेशन होता है कि हमेशा नॉर्मल प्रॉफिट देखने को मिलता है, ना तो एबनॉर्मल लॉस होगा और ना ही एबनॉर्मल प्रॉफिट होगा। When the existing firm are earning abnormal profit तो न्यू फर्म अट्रैक्ट होंगी और एंटर कर जाएँगी, जिससे मार्केट सप्लाई बढ़ जाएगा और मार्केट सप्लाई से प्रॉफिट गिरने लगेगा, ठीक है। और जब फर्म लॉसेस में जा रही होंगी तो एग्जिट करेंगी, एग्जिट करेंगी तो सप्लाई शॉर्ट हो जाएगा, प्राइस उस सिनेरियो में क्या करेगा, बढ़ने लगेगा, तो एबनॉर्मल लॉस भी खत्म हो जाएगा, ठीक है, लॉसेस भी वाइप आउट हो जाएँगे और हर फर्म क्या कमाएगी, नॉर्मल कमाएगी। नेक्स्ट आता है बच्चों perfect knowledge among buyers and sellers. एक फीचर और है कि परफेक्ट नॉलेज है सभी बायर्स को और सभी सेलर्स को प्रोडक्ट के बारे में, मार्केट के बारे में, इंडस्ट्री के बारे में परफेक्ट नॉलेज है। और जब भी परफेक्ट नॉलेज होता है तो फिर हम लोग क्या बोलते हैं कि बिल्कुल भी एबनॉर्मल प्रॉफिट्स और लॉसेस नहीं हो सकते, तो नॉर्मल प्रॉफिट चलेगा। उसके साथ साथ आपका प्राइस बिल्कुल यूनिफॉर्म रहेगा। प्राइस यूनिफॉर्म क्यों रहेगा भैया? परफेक्ट नॉलेज है, आप कैसे किसी से हाई चार्ज करोगे, कर ही नहीं पाओगे क्योंकि परफेक्ट नॉलेज है। तो क्या लिखा है, no firm is in a position to charge a different price and no buyer will pay a higher price. As a result uniform price prevails in the market. ठीक है जी। तो सर चार फीचर्स कौन-कौन से हुए, बायर सेलर्स कितने हैं, प्रोडक्ट कैसा है, एंट्री एग्जिट कैसी है, नॉलेज कैसी है। उसके बाद बच्चों mobility of factors of production, क्या factors of production freely move कर पाएँगे? हम बोलते हैं यस, इसके अंदर फ्रीली मूव कर पाते हैं। उसके बाद ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट कोई नहीं होती। ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट क्यों नहीं होती? क्योंकि हम लोग ये एज्यूम कर रहे हैं कि जो सामान बिक रहा है वो वहीं पे बन रहा है, तभी तो सेम प्राइस है ना। अगर ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट आने लगेगी तो किसी को ज़्यादा पड़ेगा, किसी को सस्ता पड़ेगा, तो प्राइस अलग-अलग हो जाएगा, फिर सेम प्राइस कैसे चलेगा, तो मार्केट का फीचर अलग हो जाएगा। तो हम क्या मान के चलते हैं कि कोई ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट नहीं है, वहीं बन रहा है और वहीं बिक रहा है, ठीक है। इसके बाद आता है बच्चों सेलिंग कॉस्ट। सेलिंग कॉस्ट किसको बोलते हैं? Cost of advertisement. Perfect competition में कोई सेलिंग कॉस्ट भी नहीं होती। क्यों नहीं होती? क्योंकि सेम प्रोडक्ट है, तो कोई एक इंडिविजुअल अगर ऐड करेगा, करेगा भी तो कोई फायदा नहीं है उसको। क्यों फायदा नहीं है? कि भैया सबके पास सेम है तो ऐड करके करेगा क्या? ऐड कब करते हो? जब प्रोडक्ट अलग होता है कि भैया मेरे प्रोडक्ट में ये खास है, मैं तो ऐड करूँगा। यहाँ तो ऐड करके फायदा ही कुछ नहीं है, प्रोडक्ट ही सेम है, तो कोई सेलिंग कॉस्ट भी यहाँ पे नहीं होगी।
इसके बाद बच्चों एक छोटा सा डिफरेंस आता है, what is the difference between perfect competition and pure competition. तो याद रखना परफेक्ट कंपटीशन एक बड़ा कॉन्सेप्ट है, प्योर कंपटीशन एक छोटा कॉन्सेप्ट है, ठीक है। देखो लिखा हुआ है परफेक्ट कंपटीशन एक वाइडर सेंस में यूज होता है as compare to pure competition. Pure competition कब बोलते हैं? जब बस तीन पर्टिकुलर फीचर्स हो, यानी large number of buyers and sellers हो, होमोजीनियस प्रोडक्ट हो और एंट्री एग्जिट फ्री हो, बस ये तीन फीचर है, बाकी फीचर नहीं है, तो ये तो हो जाएगा प्योर कंपटीशन। परफेक्ट कंपटीशन में जाने के लिए हमें चार चीजें और जोड़ देनी है, perfect knowledge, perfect mobility, absence of transportation cost, absence of selling cost. तो ध्यान रखेंगे बच्चों, प्योर कंपटीशन एक छोटा कॉन्सेप्ट है, परफेक्ट कंपटीशन एक बड़ा कॉन्सेप्ट है। आप नाम से भी याद रख सकते हो, प्योर में मात्र चार शब्द हैं, परफेक्ट में आप देखोगे चार और तीन सात शब्द हैं, तो बड़ा कौन सा हुआ? परफेक्ट, भूलोगे ही नहीं कभी, ठीक है। परफेक्ट कंपटीशन और प्योर कंपटीशन भी हो गया सर। इसके बाद होता है बच्चों परफेक्ट कंपटीशन में प्राइस कैसे डिसाइड होता है। तो देखो मैंने आपको क्या बोला कि परफेक्ट कंपटीशन में the firm is a price taker, ठीक है। परफेक्ट कंपटीशन में firm is a price taker, इसका मतलब प्राइस सेट कौन करता है? Price is set by the market. Market से प्राइस डिसाइड होता है। सर प्राइस कैसे डिसाइड होगा? डिमांड सप्लाई से, वेरी सिंपल। तो देखो जैसे मोनोपोली है, अब मोनोपोली में क्या होता है, सिंगल सेलर है और कोई है ही नहीं, तो वो अपना प्राइस खुद डिसाइड करता है। तो हम बोलते हैं monopolist is a price maker, खुद बनाएगा। यहां पे फर्म प्राइस टेकर होती है। अब देखो फर्म प्राइस कैसे एक्सेप्ट करती है। ये इंडस्ट्री का हम ग्राफ बना रहे हैं, ये डिमांड है, ये सप्लाई है, ठीक है। प्राइस कहां पे होगा? यहां पे होगा। ये प्राइस डिसाइड हो गया या नहीं हो गया? सही है ना, क्योंकि भैया डिमांड सप्लाई जहां इंटरसेक्ट करेंगे वो इक्विलिब्रियम होगा। इक्विलिब्रियम के सामने जो प्राइस है वो प्राइस इंडस्ट्री में डिसाइड हो गया। अब यही प्राइस चलेगा इस परफेक्ट कंपटीशन में। तो हम यहां से इसे आगे ले आएंगे और हम बोलेंगे भैया ये प्राइस डिसाइड हुआ। अब कुछ भी क्वांटिटी सेल ऑफ हो, कोई भी क्वांटिटी यहाँ पे सेल ऑफ हो, चाहे आप ये क्वांटिटी बेचो Q1, चाहे आप ये क्वांटिटी बेचो Q2, चाहे आप ये क्वांटिटी बेचो Q3, तो कुछ भी आप क्वांटिटी बेचो प्राइस तो यही रहने वाला है, है ना। तो इस तरीके से परफेक्ट कंपटीशन में फर्म प्राइस टेकर होती है, वो प्राइस लेती है जो मार्केट के द्वारा सेट किया गया है। ये आप एग्जाम में बना के आ सकते हो। ओके, आओ सर, अब हम चलते हैं कि बुक्स में कैसे लिखा है। तो देखो बुक्स में क्या लिखा हुआ है, under perfect competition individual firm can not influence the price as its share in the market supply is negligible. Price taker means individual firm has no option but to sell at a price determined by the industry. Price is determined at a point where demand curve intersects supply curve. Firm has no other option but to sell at a price determined by the industry. Hence, firm is a price taker, industry is a price maker. Industry price बनाएगी, फर्म तो बस उसको एक्सेप्ट करेगी। इसके बाद बच्चों देखो मैंने आपको बता दिया किस तरीके से ये डिमांड कर्व आप स्ट्रेट लाइन बना के आना, कोई प्रॉब्लम नहीं है। सप्लाई कर्व जहां पे इंटरसेक्ट करेंगे इक्विलिब्रियम प्राइस, यही इसको एक्सेप्ट करना है, ठीक है। Sir what is this A R is equal to M R? ये अभी हम रेवेन्यू पढ़ेंगे तो रेवेन्यू में आप देखोगे कि ए आर और प्राइस एक ही बात होती है, तो आप रेवेन्यू पढ़ लोगे तो आपको ये ए आर एम आर समझ में आ जाएगा। अभी के लिए इग्नोर कर दो, अभी के लिए आप समझ लो कि प्राइस है ये। Okay, in the above diagram the price OP is adopted by the price taker firm and firm are free to sell any quantity at this price. इसके बाद देखो क्या लिखा हुआ है, डिमांड कर्व कैसा होगा परफेक्ट कंपटीशन में, मैंने आपको बता ही दिया डिमांड कर्व इसी तरीके का होता है, ठीक है। लिखा हुआ है in case of perfect competition there are very large number of buyers and sellers selling a homogeneous product, same product होता है। Each firm is price taker, सारी फर्म प्राइस टेकर है, and faces a perfectly elastic demand curve. Demand curve बच्चों इस तरीके का होता है कि भैया कुछ भी करते रहो प्राइस तो यही रहने वाला है। ओके, आगे लिखा हुआ है in the below diagram at OP price seller can sell OQ1, OQ2 और any other quantity, therefore firm is not in a position to change the price. Firm इस पोजीशन में नहीं है कि वो प्राइस को चेंज कर पाए। इसी के साथ लेडीज एंड जेंटलमैन हमारा ये चैप्टर भी समाप्त हो जाता है। एक छोटा सा कॉन्सेप्ट इसमें रेवेन्यू से रिलेटेड और है, वो अभी मैं आपको रेवेन्यू रिवाइज कराऊंगा तो वहां पे पढ़ाऊंगा। तो बहुत ही सिंपल, बहुत ही इजी, बहुत ही साधारण तरीके से अगर आप इसको पढ़ते हो तो आप आसानी से कर पाओगे और आपको किसी प्रकार की कोई भी प्रॉब्लम इसमें नहीं आएगी। I hope आपको ये चैप्टर बहुत अच्छे से क्लियर हो गया होगा एंड आपने एक एक चीज बड़े ध्यान से समझी है, लिखी है और पढ़ी है। हम मिलेंगे कल डे 3 पे, तब तक आप डे 2 तक के अपने सारे टारगेट्स पूरे कर लो, याद कर लो, रिवाइज कर लो और सिलेबस कंप्लीट कर लो। Thank you so much guys, I am gonna see you all super soon. Till then, see ya, take care, bye bye.